Hello everyone, welcome to Learnerbee. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम लोग देखेंगे Class7th History की बुक का chapter 5 Rulers and Buildings। तो फिगर 1, ये देखिए, ये जो फिगर 1 है कितनी, तो हमें देखिए फिगर 1 में बताया गया है कितनी खूबसूरत ये हमें लग रहा है, है ना। तो ये है Qutub Minar. Qutub Minar is 5 stories high, मतलब 5 मंजिलें हैं कुतुब मीनार में। The band of inscriptions you see, मतलब देखिए आप अगर ध्यान से देखेंगे तो क्या है यहाँ पर, ये कुछ उर्दू में लिखा, उर्दू पर्सन्स, ठीक है, इसमें लिखा हुआ है। बैंड ऑफ इंस्क्रिप्शंस मतलब लगातार चीज़ें लिखी गई हैं, ठीक है। <clears throat> The band of inscription you see are under its first balcony. First balcony, balcony वही होता है ना जैसे कि हम लोग, अ, छत होती है, छत के ऊपर जो आगे को बाहर की तरफ, जैसे कि मान लीजिए ये छत है, छत के आगे की तरफ ऐसे करके निकला नहीं होता तो वो बालकनी होती है। इसकी बालकनी में हम लोग को ये चीज़ें लिखी हुई दिखती हैं। First floor was constructed by Qutubuddin Aibak and the rest by Iltutmish around 1229। तो फर्स्ट फ्लोर जो है वो कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनाया था। अब देखिए इस चैप्टर का नाम क्या है, Rulers and Buildings। मतलब हम राजा के बारे में पढ़ेंगे और राजा के साथ साथ हम लोग देखेंगे कि उस राजा ने कौन कौन सी बिल्डिंग्स बनवाई हैं। तो Rulers and Buildings चैप्टर जो 5 है इसमें हम लोग काफ़ी सारा कुछ बिल्डिंग्स के बारे में देखेंगे। तो पहली जो बिल्डिंग है वो है कुतुब मीनार, ठीक है। कुतुब मीनार अब कहाँ पर है आपको पता होना चाहिए। चलिए कमेंट सेक्शन में बताइए कि कहाँ पर है, और अगर आप गए हैं, आपने विजिट किया है तो आपको वहाँ जाके कैसा लगा, क्या देखा, ये भी शेयर करिएगा। तो कुतुब मीनार 5 स्टोरीज हाई है, मतलब ये जो है 5 मंजिलें हाई है। Band of inscriptions you see, आपने देखा, ठीक है, फर्स्ट बालकनी में फर्स्ट फ्लोर। देखिए क्या होता है, जो ग्राउंड सबसे, अगर कोई भी मंजिल नहीं है, सिर्फ नीचे ही नीचे ग्राउंड पे घर बना हुआ है ना, तो उसको हम लोग ग्राउंड फ्लोर बोलते हैं। और उससे ऊपर जो बनता है, ठीक है, ग्राउंड के ऊपर जो होता है उसे हम फर्स्ट फ्लोर बोलते हैं। जब मैं छोटी थी तब मैं सोचती थी कि जो नीचे वाला है वो फर्स्ट फ्लोर होता है, ऊपर वाला सेकंड फ्लोर होता है। नहीं, फर्स्ट वाले को हम लोग जो बोलते हैं, जो ज़मीन से जुड़ा होता है वो ग्राउंड फ्लोर बोलते हैं हम उसे, और उसके ऊपर वाले को हम लोग फर्स्ट फ्लोर बोलते हैं। तो, अ, ये फर्स्ट बालकनी में, और फर्स्ट जो फ्लोर था वो किसने बनवाया था, कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनवाया था। और इसके ऊपर वाले जो थे वो इल्तुतमिश ने बनाए थे अराउंड 1229। ओवर द ईयर्स का इसमें काफ़ी ज़्यादा मतलब डैमेज हुआ है, लाइटनिंग मतलब इस पर भूकंप भी आए हैं, बिजली गिरी है, ठीक है। तो इसकी रिपेयरिंग भी करवाई गई अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद तुगलक, विराश, अ, विराशक, फिरोज शाह तुगलक और इब्राहिम लोदी ने इसकी मतलब रिपेयरिंग भी कराई है, क्योंकि टाइम के साथ साथ कोई भी चीज़ जो होती है वो ख़राब होती जाती है, है ना। तो देखिए कुतुबुद्दीन ऐबक ने कुतुब मीनार कुतुबुद्दीन ऐबक ने फोर्टीन हंड्रेड, अ, अलेवन हंड्रेड नाइन्टी नाइन में बनवाई थी और इसके बाद इसका रिपेयर वर्क काफ़ी लोगों ने करवाया। तो आपने नोटिस किया बालकनी, आर्चेस, आर्चेस होते हैं इस तरीके के, ये, ये जो होते हैं ना ये आर्चेस होते हैं। ज्योमेट्रिकल डिज़ाइंस हम लोगों ने देखे, इंस्क्रिप्शंस देखे हुए हैं। ये कौन सी भाषा में है, ये अरबी भाषा में है, अरबिक, अरबिक लैंग्वेज में है, ठीक है। Notice that the surface of Minar is curved and angular. जो सरफेस है वो कैसा है, देखिए कर्व है, ऐसे करके है, और फिर उसके एंगल्स एंगल्स अलग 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 तरीके के एंगल्स भी बने हुए हैं।
Placing an inscription on such a surface required great precision. Precision का मतलब होता है बहुत ही बारीकी। तो मतलब एक आपने बिल्डिंग बना दी, बिल्डिंग के ऊपर आपने इंस्क्रिप्शन मतलब चीज़ें लिख भी दी, तो मतलब कितना अच्छा कारीगर वो रहा होगा जिसने ये काम किया होगा। Only most skilled craft person, बहुत ही ज़्यादा होनहार व्यक्ति ही ये काम कर सकता है। रिमेंबर, याद करिए कि काफ़ी कम बिल्डिंग्स बनाई गई थी, अब वर मेड ऑफ स्टोन और ब्रिक। 800 साल पहले, 800 साल पहले बहुत ही कम जो है बिल्डिंग्स बनाई जाती थी जो कि पत्थर या फिर ईंटों का इस्तेमाल करके बनाई जाती थी। तो कुतुब मीनार उस समय पर जब थर्टीन सेंचुरी के लोगों ने इसको देखा होगा तो मतलब क्या असर हुआ होगा उन पर कि वाओ ये क्या चीज़ बन गई है। Between eighth and eighteenth century, मतलब एट्थ सेंचुरी से लेकर के एटीन्थ सेंचुरी, अभी चल रही है ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी, तो देख रहे हैं कितने मतलब आप समझिए हज़ार साल से भी पहले की बात हम कर रहे हैं। किंग्स ने काफ़ी सारे, अ, बिल्डिंग्स बनवाते थे और जो किंग्स और उनके ऑफिसर्स जो थे ना वो दो तरीके के स्ट्रक्चर्स मेनली बनवाते थे। फर्स्ट जो पहला स्ट्रक्चर होता था वो फोर्ट्स, मतलब अपने किले, पैलेसेस, खूब बड़े-बड़े अपने जो, अ, उनके महल वगैरह होते थे, gardens, residences and tombs, safe, protected and guard grandiose place of rest in this world and the next. तो पहले तरीके का क्या होता था, पहले अपने उन्होंने महल किले बनवा लिए, गार्डन्स वगैरह बनवा लिए, और जो है टूम्ब, टूम्ब होता है मरने के बाद जो कब्र वगैरह बनाई जाती है वो बनवाते थे। तो ये पहले टाइप का आर्किटेक्चर होता था। दूसरे टाइप का जो आर्किटेक्चर होता था वो होते थे मंदिर बनवाए जाते थे, मस्जिदें बनती थी, टैंक बनते थे इरिगेशन के लिए, कुएँ खुदवाए जाते थे, और कारवान सेरीज एंड बाजार्स। कारवान सेरीज मतलब जैसे कि जो लोग घूमने निकलते हैं उनके लिए रेस्ट हाउसेज वगैरह, बाजार बनवाए जाते थे। ठीक है, किंग से ये एक्सपेक्ट किया जाता था कि वो अपने सब्जेक्ट्स की केयर करे। सब्जेक्ट कौन, किंग होता था राजा, और सब्जेक्ट का मतलब होता है प्रजा। ये एक्सपेक्ट किया जाता था, ये उम्मीद रखी जाती थी राजा से कि वो अपनी प्रजा, प्रजा की देखभाल करेगा। And by making structures for this, for their use and comfort, तो और इस तरीके की चीज़ें बनवाएगा ताकि लोग उसको इस्तेमाल कर सकें और आराम की चीज़ें भी उनको बनवानी पड़, बनवाते थे राजा वगैरह। तो रूलर्स ये होप करते थे कि हम ये सब चीज़ें मंदिर, मस्जिद, बाज़ार वगैरह बनवा देंगे तो हमारी तारीफ़ होगी। Construction activity was also carried out by others including merchants. सिर्फ राजा ही नहीं बनवाते थे, जो अमीर अमीर मर्चेंट्स होते थे, अमीर व्यापारी होते थे, वो भी काफ़ी सारा कंस्ट्रक्शन का काम करवाते थे। अ, जो व्यापारी होते थे मर्चेंट्स, वो टेम्पल्स बनवाते थे, मस्जिदें बनवाते थे, कुएँ खुदवा देते थे। हाउएवर जो डोमेस्टिक आर्किटेक्चर था, large mansions, havelis of merchants has survived only from eighteen century. मतलब जो अपना, अ, ये मर्चेंट्स वगैरह बनवाते थे ना, ये सिर्फ एटीन सेंचुरी के बाद की ही सर्वाइव करी है। इससे पहले की जो मर्चेंट्स वगैरह ने बनवाई थी वो इतनी पक्की नहीं होती थी और वो आज इस टाइम पर हमारे को देखने के लिए नहीं मिलती हैं। अब देखिए labour for the Agra fort, जो अकबर ने आगरा फोर्ट बनवाया था उसमें बीस हज़ार स्टोन कटर्स, मतलब जो पत्थर को काटने वाले लोग थे वो ट्वेंटी, अ, टू थाउजेंड थे, सॉरी बीस नहीं है, टू थाउजेंड है, two thousand cement lime makers and eight thousand labourers. तो इतने सारे लोगों ने एक फोर्ट में काम किया था।
अब देखिए साइड में क्या दे रखा है, रानी की बावरी। बावरी होती है जिसको हम लोग क्वीन स्टेपवेल कहते हैं, ये बूंदी में लोकेटेड है राजस्थान में। ये largest among the 50 step well है जो कि बनाया गया था लोगों की पानी की नीड को पूरा करने के लिए। अगर आप में से कोई राजस्थान का है तो आपको बावरीज़ के बारे में अच्छे से पता होगा। बावरीज़ देखिए क्या होता है ना, ऊपर हम चलते हैं तो हमें लगता है कि पता नहीं क्या है, फिर हम जब आगे चलते हैं तो देखते हैं सीढ़ियाँ सीढ़ियाँ नीचे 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 सीढ़ियाँ जा रही होती हैं और बहुत नीचे जाकर के कुआँ होता है। तो राजस्थान में गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ती है और इसके ऊपर ना एक ढकने के लिए भी बना दिया जाता था ताकि पानी जो है ना नीचे का वो ठंडा रहे, इसीलिए बावरियाँ बनवाई जाती थी। तो आर्किटेक्चरल ब्यूटी खूब बहुत ही सुंदर सुंदर बावरीज बनवाते थे। तो सिक्सटीन हंड्रेड नाइन्टी नाइन में रानी रानी नथावत ने ये बनवाई थी और the queen of Raja Anirudh Singh of Bundi. तो बूंदी के जो राजा थे उनकी वाइफ ने ये बनवाई थी। बूंदी की बावरी बहुत खूबसूरत थी, इसलिए इनको रानी जी की बावरी कहा जाता है इसको। अब देखिए इंजीनियरिंग स्किल्स एंड कंस्ट्रक्शन, मतलब लोग जो थे वो कितनी अच्छी उनकी इंजीनियरिंग स्किल्स थी, कितने अच्छे से वो काम करते थे। मॉन्यूमेंट्स क्या होते हैं? मॉन्यूमेंट्स देखिए ये जो किले वगैरह होते हैं ना, जो खूब पुराने, जैसे ताजमहल हो गया, रेड फोर्ट हो गया, ये जो पुराने पुराने से स्ट्रक्चर्स होते हैं ना, इनको हम लोग मॉन्यूमेंट्स कहते हैं। Monuments provide an insight into the technologies used for construction. तो मॉन्यूमेंट्स हमें बताते हैं कि किस किस तरीके की टेक्नोलॉजीज़ का इस्तेमाल किया गया था चीज़ों को बनाने के लिए। Take something like a roof, मतलब आप एक छत का एग्जाम्पल लीजिए, ठीक है। तो we can make this by placing wooden beams और a slab of stone across four walls. तो हम लोग छत कैसे बना सकते हैं? चार आपकी दीवारें हैं ऐसे ऐसे करके, और इसके ये तो देखिए आप अपने घर छत को देख लीजिए। चलिए छत में आपने देखा होगा चार तरफ दीवारें हैं और फिर छत पड़ी हुई है। छत के ऊपर पहले क्या करते थे, बल्लियाँ लगाते थे, आ, मिट्टी उसकी लकड़ी की बल्लियाँ लगाते थे और फिर बीच में अपना सीमेंट वगैरह भर दिया जाता था, ठीक है। बट टास्क बहुत ही मुश्किल हो जाता था जब हमें बहुत ही बड़े और सुपर स्ट्रक्चर्स बनाने होते थे, मतलब खूब बड़े-बड़े जो किले और महल बनाने होते थे, उसमें टास्क थोड़ा मुश्किल हो जाता था, वैसे तो आसान रहता था। छोटे कमरे तो ऐसे आसानी से बनाए जा सकते हैं। Between the seventh and tenth centuries architects started adding more rooms, doors and windows to the buildings. मतलब क्या हुआ, सेवेंथ सेंचुरी से लेकर के टेंथ सेंचुरी के टाइम पर पे जो आर्किटेक्ट्स थे, जो जिन्होंने ये किले वगैरह बनाए, इन्होंने एक कमरे में और ज़्यादा मतलब दरवाजे निकालने लगे थे, खिड़कियाँ निकालने लगे थे, है ना। फिर क्या हुआ था, roofs, doors and windows were still made by placing a horizontal beam across two vertical columns. इसका क्या मतलब है, रूफ्स जो है ना, रूफ्स होती हैं छत, और दरवाजे ये कैसे बनाए जाते थे, अभी भी ये स्ट्रक्चर होता था और उस पर ऐसे करके ये जो होता है ना, बीम बोलते हैं इसको, बीम, ऐसे करके बीम डाल करके बना दिया जाता था। ये लेंटल होता था हमारा। एंड टू वर्टिकल कॉलम्स, ऐसे ऐसे सीधे, ठीक है, ये वर्टिकल कॉलम्स होते थे और एक ये हॉरिजॉन्टल कॉलम डाल करके बना देते थे। इस तरीके के स्टाइल को हम लोग ट्रैबिएट या फिर कॉर्बेल्ट बोलते हैं। दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि ट्रैबिएट स्टाइल क्या है, कॉर्बेल्ट स्टाइल क्या है। तो देखिए ट्रैबिएट स्टाइल जो होता है ना, ट्रैबिएट स्टाइल में हम लोग ये करते हैं इस तरीके से, ऐसे दो दो वर्टिकल कॉलम होते हैं, दो दीवारें, उसके बीच में इस तरीके से आपने छत डाल दी, तो ये वाला जो चीज़ होती है ना, इस वाली चीज़ को हम लोग क्या कहते हैं, ट्रैबिएट या फिर या फिर कॉर्बेल्ट कहते हैं। बिटवीन ये किस टाइम पर चलता था, ये टेंथ सेंचुरी के टाइम पर बहुत चलता था। एटीन्थ और एट्थ और थर्टीन सेंचुरी के टाइम पे ट्रैबिएट स्टाइल जो है वो काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता था मॉस्क में, मतलब मस्जिद मंदिर वगैरह सब बनवाने में, बाउलीज़ वगैरह बनवाने में भी ये ट्रैबिएट स्टाइल का ही यूज़ किया जाता था। अब figure two point A, two A जो है screen in the Quwwat al Islam mosque, ठीक है, कुवात अल इस्लाम मॉस्क है। और ये जो है corbel technique in the construction of screen, corbel technique, ये देखिए ये है, ये है, और इन दोनों के बीच में ये ऐसे करके ये लाइन डाल रखी है ना, तो ये कॉर्बेल या फिर ट्रैबिएट स्टाइल है। अब temple construction in the early eleventh century, early eleventh century के टाइम पे टेम्पल किस तरीके से बनाए जाते थे, तो देखिए कांदरिया महादेव टेम्पल किसको आ, किसको समर्पित है, लॉर्ड शिव को, भगवान शिव को कांदरिया महादेव टेम्पल समर्पित है, ठीक है। Constructed in 999 by the king Dangdev of the Chandela dynasty. Very important, this is very important कि जो चंदेल, आपसे इस तरह से पूछा जा सकता है कि कांदरिया महादेव टेम्पल जो है वो किसने बनवाया था, तो वो बनवाया था दंगदेव ने। और वो कौन सी डायनेस्टी के थे, वो थे चंदेला डायनेस्टी। कौन सा साम्राज्य था उनका, चंदेला, चंदेला, चंदेलाज के वो एक तरह से वंशज थे। तो चंदेला डायनेस्टी के दंगदेव किंग जो थे उन्होंने कांदरिया महादेव टेम्पल बनवाया था। महादेव तो शिव जी को ही कहते हैं। तो फिगर थ्री बी, ये वाली जो फिगर है ये हम लोग को अंदर का स्ट्रक्चर दिखाता है कि अंदर से ये कैसा बना हुआ है, और ये हमें बाहर से दिखाता है बाहर से कैसा कितना खूबसूरत बना हुआ है। तो ये चंदेला डायनेस्टी के जो किंग थे दंगदेव, उन्होंने बनवाया था। काफ़ी सुंदर है। And ornamented gateway led to the entrance. Ornamented मतलब खूब खूबसूरत सा गेटवे जो है, दरवाज़ा अंदर की तरफ हमें लेकर के जाता है। और मेन जो हॉल होता था ना उसको महामंडप कहा जाता था। This is again very important कि जो मंदिर का मेन, जो आर्ट एंड यूपीएससी का जो आर्ट एंड कल्चर वाला पार्ट है उसके लिए वाला चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है। तो देखिए एक मेन एंट्रेंस है और मेन एंट्रेंस से अंदर की तरफ जा रहे हैं, इसको हम लोग मेन हॉल बोलते हैं या फिर महामंडप बोलते हैं, जहाँ पर डांसेस वगैरह परफॉर्म किए जाते थे। आप लोगों ने टीवी सीरियल्स वगैरह में देखा होगा। Images of chief deity was kept in the main shrine, ठीक है। मेन श्राइन में जो मेन, जैसे कि आप, आपका दरवाज़ा होता है ये मंदिर का, अब तो खैर अलग टाइप के मंदिर होते हैं, वैसे भी आजकल भी होते हैं ऐसे कि दरवाज़ा है फिर सीधे हॉल सा जा रहा है, फिर यहाँ पर बीच में मेन डेटी, मेन डेटी मतलब मेन जो भगवान है, जैसे यहाँ पे लॉर्ड शिव है, उनको रखा जाता है और इसको गर्भगृह बोला जाता है। उसको क्या बोला जाता है, गर्भगृह बोला जाता है, जहाँ पर भगवान को रखा जाता है। This was the place for worship where only the king, his immediate family and priest gathered. तो ये जो प्लेस था ना महामंडप वाला, यहाँ पे किंग वगैरह गैदर हुआ करते थे। और the Khajuraho complex contained royal temples where commoners were not allowed entry. The temples were decorated with elaborately carved sculptures. तो खजुराहो के भी मंदिर हैं। खजुराहो में जब ये बनवाए गए थे उस समय पे सिर्फ किंग की फैमिली वहाँ जा सकती थी और लोग नहीं जा सकते थे।
तो ये लोग हमने देखा कांदरिया महादेव टेम्पल के बारे में, और इसमें इसको किसने बनवाया था? चंदेला डायनेस्टी ने बनवाया था। अब ये देखिए ये वाली फिगर टू, ये भी कितना खूबसूरत मंदिर है, इसके बारे में देखते हैं। ये है राजराजेश्वर टेम्पल, और कहाँ पर है ये? थांजावुर में। राजराजेश्वर टेम्पल है थांजावुर में। Had the tallest shikhar among the temples of its time. अब देखिए शिखर क्या होता था, उस मतलब शिखर क्या होता है, ये जो है ना, ये ऊपर की तरफ, ये जो इस टाइप का ये जो स्ट्रक्चर है ना, ये साउथ में बहुत ज़्यादा इसका इस्तेमाल किया जाता था और इसी को ही हम लोग शिखर बोलते हैं, ठीक है। ये जो टॉप वाला स्ट्रक्चर होता है इसको हम शिखर बोलते हैं। उस समय के टाइम पर ये जो राजराजेश्वर टेम्पल है जो कि थांजावुर में स्थित है, इसका जो शिखर था ना वो सबसे ऊंचा था। Constructing it was not easy, उसको बनाना आसान काम नहीं था, because there were no cranes in those days. अब तो क्रेन से कितनी भी ऊंची ऊंची चीज़ें बना लो, बट उस समय पर तो कोई क्रेन नहीं होती थी। And 90 ton stone for the top of the shikhar, 90 ton का जो है ना पत्थर सबसे ऊपर रखा गया है। Was too heavy to lift manually, उसको हाथ से उठाना बहुत मुश्किल काम था। तो आर्किटेक्ट्स ने बिल्ड किया an inclined part on to the top of the temple, मतलब इस तरीके का पाथ ऐसे करके, ताकि इसको सरका सरका के ले जाया जा सके। Place the boulder on the rollers, तो रोलर्स जैसे पे बोल्डर को रख दिया पत्थर को, and rolled it all the way to the top, और उसको रोल कर करके ले जाया गया। The part started more than 2 kilometre away so that it would not be too steep. तो मतलब ऊपर ले जाना था ना, तो लगभग 4 किलोमीटर दूर से ही उसको रोल करना स्टार्ट कर दिया गया था। This was dismantled after the temple was constructed, और ये जो रोलर्स टाइप का बनवाया था ना, जब ये टेम्पल बन गया था तो इसको हटा दिया गया था। But the residents of the area remembered the experience of construction of temple for a long time. किस तरीके का एक्सपीरियंस रहा था उस टेम्पल को बनाने का, बहुत लंबे समय तक लोगों को याद रहा था। Even now a village near the temple called Cherupallam, the village of the incline, उसको चेरुपल्लम मतलब बोला जाता है कि उसको इस तरीके से बना दिया गया था, ऐसा टेढ़ा टेढ़ा करके, आज भी वो वहाँ पर मौजूद है, टेढ़ा करके, ताकि ऊपर उसको आराम से ले जाया जा सके जो टॉप पे पत्थर रखना था। तो ये था राजराजेश्वर टेम्पल जो कि थांजावुर में स्थित है। इसका शिखर बहुत ही ज़्यादा फेमस था। अब देखिए the two architectural and stylistic development are notable in the twelfth century. तो ये क्या है, ट्वेल्थ सेंचुरी के समय पर ना दो आर्किटेक्चरल स्टाइल्स जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा डेवलप हुए थे, ठीक है। एक था the weight of the super structure above the doors and windows was sometimes carried by arches. तो क्या है इसमें, ये देखिए, दो आर्किटेक्चरल डिज़ाइन अलग अलग तरीके के डेवलप हुए थे, उसमें से एक था कि वेट जो है ना सुपर स्ट्रक्चर का, मतलब ऊपर वाला जो स्ट्रक्चर है ना उसका सारा का सारा जो वेट है above the doors and windows was carried by arches, मतलब ऊपर जो आर, ये आर्चेस बना दी और यही इन आर्चेस के ऊपर जो है, जैसे ये, ये है आर्च है, ये आर्च के ऊपर का जितना भी सुपर स्ट्रक्चर है ना वो आर्च ही उसको झेलेगा। इस तरीके का जो स्ट्रक्चर, अ, आर्किटेक्चरल डिज़ाइन था ना उसको हम लोग आर्कुएट बोलते थे। अ ट्रू आर्च, ये ट्रू आर्च है, देखिए ऐसे करके गोल है ना, true arch The keystone at the centre of the arch transferred the weight of the super structure to the base of the arch. तो इसमें क्या है कि जो वेट ऑफ सुपर स्ट्रक्चर, इसके ऊपर, इसके ऊपर का जो स्ट्रक्चर है, ठीक है, इसके ऊपर जो स्ट्रक्चर है इसने क्या किया है, ट्रू आर्च है ये, keystone at the centre of the arch, centre of the arch transfer the weight of the super structure to the base of the arch. तो ये इसका जो सारा का सारा भार है ना वो इसके आर्च के बेस पे यहाँ यहाँ ट्रांसफ़र कर देता है। इसको हम आर्कुएट स्टाइल बोलते हैं। मतलब आर्च है, आर्च के ऊपर वाला जितना भी वेट है वो आर्च के साइडों में ट्रांसफ़र कर दिया जाता है, इसको हम आर्कुएट स्टाइल बोलते हैं। ये भी देखिए ट्रू आर्क है ये वाला भी, ये देखिए इसके इस तरीके से ऊपर का वेट सारा यहाँ आ गया है। ये कहाँ का है, ट्रू आर्क अलई दरवाज़ा, अलई दरवाज़ा, ठीक है, कुवात अल इस्लाम जो दिल्ली में है ना, वहाँ पे अलई दरवाज़ा है, ये ट्रू आर्क का एग्जाम्पल है। पहला तो हम लोगों ने देख लिया था weight of super structure above the door, उसको हम लोग आर्क्स पे पहुंचा देते थे, उसको आर्क्यूएट बोलते थे। दूसरा था limestone cement was increasingly used in construction, limestone, ठीक है, चूने का इस्तेमाल किया जाने लगा था। This was very high quality cement, मतलब काफ़ी अच्छी क्वालिटी का सीमेंट होता था। Which when mixed with stone clips hardened into concrete, जब हम उसको, अ, छोटी-छोटी बज्जियों के साथ मिक्स कर देते थे ना तो वो काफ़ी ज़्यादा कॉन्क्रीट जैसा काफ़ी तगड़ा अच्छा बन जाता था वो। This made construction of large structures easy है, तो बड़े-बड़े, अ, जो कंस्ट्रक्शंस हैं वो आसानी से होने लगे। ये देखिए कितना सारे लोग लगे होते थे कोई भी इस चीज़ को बनाने के लिए। तो पेंटिंग जो है फ्रॉम द अकबरनामा, अकबरनामा से ये पेंटिंग है, showing the construction of water gate at, uh, Agra fort. Agra fort में वाटर गेट जब बनाया जा रहा था तो उसके कंस्ट्रक्शन का मतलब कितने सारे लोग इस काम में लगे हुए थे। तो लाइमस्टोन से काफ़ी अच्छी और खूब, खूब बड़ी बड़ी पक्की इमारतें बनाई जा सकती थी। अब नेक्स्ट आता है, अ, building tab-, uh, building temples, mosque and tanks. Temple बनाना, मस्जिदें बनाना और टैंक्स बनाना, ठीक है। तो temples and mosque were beautifully constructed because they were places of worships. Temple हो गए, मंदिर और जो मस्जिदें, इनको काफ़ी अच्छे से बनाया जाता था क्योंकि इनकी पूजा होती थी। They were also meant to demonstrate the power, wealth and devotion of the patron. और ये मतलब ये भी दिखाता था कि कितनी पावर है, कितनी वेल्थ, जो इंसान इसको बना रहा है वो कितना ज़्यादा ताकतवर है। पेट्रॉन होता है जो एक तरीके से पूजा अर्चना कर रहा होता है। एग्जाम्पल के लिए राज राजेश्वर टेम्पल हमने देखा, कितना मतलब ऊपर इतना बड़ा पत्थर रखने के लिए क्या क्या किया गया है ना। इंस्क्रिप्शन मेंशंस that जो राज राजेश्वर टेम्पल है ये राज राजेंद्र ने, राज राजदेव, सॉरी, राज राजेश्वर टेम्पल राज राजदेव ने बनवाया था, ठीक है। For the worship, worship of his god Raja Rajeshwaram, तो मतलब गॉड का नाम था राज राजेश्वरम, बनवाया था राज राजदेव ने और टेम्पल का नाम था राज राजेश्वर टेम्पल, ठीक है। अब देखिए नाम किससे, रूलर का, गॉड का नाम कितना ज़्यादा सिमिलर है। किंग जो है ना भगवान का नाम ले लेते थे क्योंकि इट वॉज ऑस्पिशियस, मतलब पवित्र होता है, और ये खुद भी भगवान जैसे दिखना चाहते थे।
Through rituals of worship in the temple one god Rajarajadev honoured another Rajarajeshwaram. तो मतलब इस भगवान के जैसा नाम रखना तो अच्छा माना जाता है, ऑस्पिशियस पवित्र भी माना जाता है, और ये खुद को भगवान जैसा भी दिखाना चाहते थे, इसलिए खूब बड़े बड़े टेम्पल्स बनवाते थे और जो है भगवान जैसे नाम भी ले लिया करते थे। Largest temple were constructed by kings, खूब बड़े बड़े टेम्पल्स बनवाए जाते थे राजाओं के द्वारा। अदर जो lesser deities in the temple were gods and goddesses of the allies and subordinate of the ruler. मतलब जो जिस भगवान को किंग मानता था वो सबसे बड़ा उसका बनवाया जाता था मंदिर, और बाकी मंदिर में और जो देवी देवता होते थे वो जो दूसरे छोटे एक महाराजा के अंदर जो बाकी जो दूसरे छोटे राजा हैं उनके साथी वगैरह हैं उनके भगवान रख दिए जाते थे। Temple was miniature model of the world ruled by the kings and his allies. तो टेम्पल जो है ना वो एक मिनिएचर मॉडल होता था कि सबसे बड़े भगवान राजा के, राजा के अंडर जो है उन, और वो जो अंडर वाले लोग जिन भगवान को मानते हैं वो बड़े भगवान के अंडर। इस तरीके से मंदिरों में भी पॉलिटिक्स चला दी थी इन लोगों ने। तो as they worshipped their deities together in the royal temples it seems as if they brought the just rule of the gods to earth. तो मतलब जब वो भगवान की पूजा करते थे तो ऐसा लगता था भगवान का जो राज्य है ना, जो बिल्कुल जस्ट रूल है, न्यायप्रिय तरीके से चला रहे हैं, वो धरती पर लाया गया है। A royal architect Mughal emperor Shah Jahan जो थे, शाहजहाँ के जो क्रॉनिकलर थे, मतलब जो उनके बारे में लिखते थे, उन्होंने declared that the ruler was architect of the workshop of empire and religion. तो मतलब शाहजहाँ जो है ना, इसने काफ़ी सारे आर्किटेक्ट्स, मतलब काफ़ी सारी चीज़ें बनवाई थी ना, तो इनके बारे में जिसने लिखा था वो ये कहा था कि इन्होंने काफ़ी सारी चीज़ें बनवाई हैं, बस यही है इसका मतलब। Plan of Jama Masjid build by Shahjahan. Shahjahan ने जामा मस्जिद बनवाई थी शाहजहानाबाद, ठीक है, दिल्ली में जो है जामा मस्जिद बनवाई थी इसने, शाहजहाँ ने। तो किबला, किबला हम लोगों ने पिछले चैप्टर में पढ़ा था, जब मुस्लिम्स जो हैं वो वेस्ट की तरफ, इंडिया में, इंडिया में वेस्ट की तरफ मक्का पड़ता है, तो वेस्ट की तरफ इंडिया के मुसलमान बैठ करके अपनी नमाज़ पढ़ते हैं, तो उसको ही किबला कहा जाता है। और अगर आप किसी, मतलब वो लोग किसी और देश में हैं तो वो मतलब मक्का की तरफ देख करके नमाज़ पढ़ना, ये होता है किबला। तो इसमें यही बताया गया है, गॉड जैसा दिखने चाहते थे। और फिर अब आगे देखिए, मुस्लिम सुल्तान्स एंड पातशाह, पातशाह वही बादशाह, did not claim to be incarnation of gods but Persian court chroniclers describe the sultan as the shadow of God. मतलब हिंदू राजा तो खुद को कहते थे कि हम लोग भगवान की तरह हैं, हम लोग भगवान के वो हैं, अवतार हैं, मगर जो मुस्लिम लीडर्स होते थे ना, मुस्लिम सुल्तान और पातशाह, वो कभी ये नहीं कहते थे कि हम भगवान के इनकारनेशन हैं। इनकारनेशन का मतलब होता है अवतार, ठीक है, अवतार या फिर दोबारा से जन्म। तो वो मुस्लिम जो Rulers होते थे वो कहते थे हम भगवान की परछाई हैं। An inscription in Quwwat al Islam mosque exclaim that God chose Alauddin as the king because he had the qualities of Moses and Solomon, the great law givers of the past. तो, अ, कुव्वत अल इस्लाम जो मस्जिद है उसमें जो ये लिखा गया है कि जो अलाउद्दीन खिलजी है उसको भगवान ने राजा बनने के लिए या फिर अब सुल्तान बनने के लिए इसलिए चुना है क्योंकि उसमें जो, अ, भगवान के भेजे हुए मोजेस और सोलोमन, मतलब मोजेस और सोलोमन जो है ना, ये उनको वो बोला जाता है इनको, अ, आप कह सकते हैं कि, अ, भगवान का उपदेश देने वाले महान लोग, तो उन्हीं तरह ही क्वालिटीज़ हैं अलाउद्दीन में मोजेस और सोलोमन की तरह, इसलिए भगवान ने, अ, उनको राज करने के लिए, अ, अलाउद्दीन को भेजा है। ग्रेटेस्ट लॉ गिवर, लॉ गिवर का मतलब जो धर्म की बात बताते हैं। An architect was God himself, और सबसे बड़ा जो लॉ गिवर है और सब कुछ सही करने वाला वो तो भगवान खुद है। He created the world out of chaos and introduced order and symmetry. भगवान ने दुनिया को बनाया है बिल्कुल उथल पुथल से और बिल्कुल के अच्छे से ऑर्डर सिमेट्री में पूरी दुनिया को शांति प्रिय तरीके से उन्होंने रख दिया है बना करके। अब देखिए, as each new dynasty come to power, जैसे जैसे नए नए लोग पावर में आते रहते थे, किंग चाहते थे, king wanted to emphasize their moral right to the Rulers, मतलब किंग बताना चाहते थे कि Rulers के राइट क्या होंगे, ठीक है, कैसे, अ, वो वर्शिप एक तरीके से मंदिर मस्जिद वगैरह बना देते थे और अपना रिलेशन गॉड से इस्टेब्लिश करने की कोशिश करते थे। Specially important in an age of rapid political change, काफ़ी ज़्यादा जब पॉलिटिकल चेंज आ रहे थे तो ये चीज़ करना और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया था। तो Rulers also offered patronage to the learned and pious and tried to transform their capitals and cities into great cultural centers that brought fame to their rule and their realm. तो वो ऐसे लोगों को भी अपने उसमें रखते थे, अ, जो लोग काफ़ी पढ़े लिखे होते थे, काफ़ी जिनको पवित्र माना जाता था, जो मतलब भगवान के मतलब होता है ना पढ़े लिखे लोग, अच्छे लोग, वो उनको अपने दरबार में रखते थे ताकि वो चाहते थे कि पूरी दुनिया में, क्योंकि उनका दरबार फेमस हो और अटर्नल ग्लोरी उनको मिले, वो स-, सदियों तक उनको याद किया जाए इस तरीके से। It was wi-, uh, widely believed that rule of a just king would be an age of plenty when the heavens would not withhold rain. तो मतलब ऐसा भी माना जाता था जो अच्छा राजा है उसका जो राज्य होगा उसमें भी रेन कभी नहीं रुकेगी, सब कुछ अच्छा चलता रहेगा। At the same time, making precious water available by constructing tanks and reservoirs were highly praised. मतलब पानी, अ, के लिए टैंक बनवाना या फिर रिजर्वायर्स, लेक्स वगैरह बनवाना काफ़ी पवित्र समझा जाता था। इल्तुतमिश ने, अ, काफ़ी ज़्यादा रिस्पेक्ट हासिल करी थी क्योंकि उसने एक बहुत ही बड़ा रिजर्वायर बनाया था बाहर की साइड दिल्ली कून्हा, जिसको हौजी सुल्तानी या फिर जो आज हौज खास है ना, हौज खास वाले जो रीजन है वहीं पे बनवाया था दिल्ली में जो है, और किंग्स रिजर्वायर जिसे कहा जाता है। तो मैप 1 जो चैप्टर 3 का है उसमें भी इसके बारे में बताया गया है। Rulers जो है टैंक्स रिजर्वायर्स बनाते थे, बड़े हो छोटे हो, ठीक है, लोगों के लिए। अ, टैंक्स रिजर्वायर्स जो हैं वो टेंपल का भी आपने देखा होगा हमेशा गुरुद्वारों में एक लेक टाइप का ज़रूर होता है। मॉस्क नोट द स्मॉल टैंक और मॉस्क में जैसे टैंक्स वगैरह होते हैं, गुरुद्वारे में तो होता ही होता है। तो हरमिंदर साहब का दिया रखा है, देखिए गोल्डन टेम्पल में होली रिजर्वायर है अमृतसर में, हमेशा होता है उसमें तो जहाँ पर ये गुरुद्वारों में। अब पर्शियन टर्म आबाद, आबाद का मतलब होता है पॉपुलेटेड, आबाद जहाँ पर आबादी रहती है, जहाँ पर लोग रहते हैं। प्रॉस्पेरस एंड आबादी, flourishing are both derived from the word आब। आब का मतलब वाटर है, आब का मतलब क्या होता है? वाटर, पानी। तो पंजाब, पंजाब भी क्या है? पांच नदियाँ जहाँ पर बहती हैं, ठीक है, रावी, ब्यास, सतलुज, दो दो का नाम आप बताएंगे कौन कौन सी बहती हैं। जहाँ पर पांच नदियों का समूह है वो क्या हो गया? वो पंजाब हो गया। आपका मतलब होता है वाटर, ठीक है। तो आबाद, जहाँ पर पानी होगा वहाँ पर लोग खुश रहेंगे और वहाँ पर आबादी बढ़ेगी, ठीक है। ये पानी की सिग्निफिकेंस है, इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंस है। तो काफ़ी बड़ा हो गया वीडियो, अब नेक्स्ट वीडियो में देख लेते हैं आगे का। कैसा लगा ज़रूर बताइएगा, अच्छा लगा लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। Thank you.